राम राम राम, नमस्कार। education system bihar में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में bihar ssc के बारे में बात करने वाले हैं। bihar ssc अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है एवं कुछ जरूरी बातें करने वाले हैं, तो आप लोग बने रहें और अंत तक देखें। वीडियो को शुरू करने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर आज का हेडलाइन आप लोग देख लीजिए। तो रिजल्ट और काउंसलिंग लिस्ट पर बात करने वाले हैं, जैसा कि खबर आप लोग वायरल सुने भी हैं, जैसे कोटिवार के कारण यह बातें सामने आई हैं। दिव्यांगजनों का भी मामला आप लोग सुने हैं, तो वही बात करने वाले हैं कि जो लिस्ट दिया गया तो लिस्ट ऐसा होना चाहिए जैसे कि उच्च प्राप्तांक से न्यून प्राप्तांक के क्रम में, जैसे कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में घटते हुए क्रम में दिया जाना चाहिए लिस्ट, और सभी का अंक भी दिखाया जाना चाहिए, जितने भी परीक्षा में शामिल हुए हैं उनका भी अंक दिया जाना चाहिए। तो ये सब होना चाहिए जिससे पारदर्शी रहे, लेकिन ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला। लिस्ट रोल नंबर के अनुसार दे दिया गया है। तो ये सब पहले होता था, लेकिन अब कुछ चेंज करना चाहिए और ऐसा दिया जाना चाहिए, वही उचित है और तर्कसंगत भी है। और इसके अलावा कल भी बात किए थे कि सेकेंड मेरिट लिस्ट के बारे में, तो सेकेंड मेरिट लिस्ट भी आना चाहिए, क्योंकि आप लोग जानते हैं, पहले भी बात किए हैं कि बहुत सारे पद खाली रह सकते हैं, जैसे कि आप लोग देख भी चुके हैं कल के वीडियो में। तो इस वीडियो में ज़्यादा बात नहीं कर सकते हैं, आप लोग समझ सकते हैं इन बातों को। तो वही बात है कि कोटिवार रिजल्ट के बारे में बात किए हैं, तो वही बात है कि घटते हुए क्रम में जितना है सबका रोल नंबर के अनुसार उच्च प्राप्तांक से, अर्थात जिसका अधिक नंबर आया उसको पहले और कम नंबर आया है उसको बाद में, घटते हुए क्रम में कोटिवार रिजल्ट दिया जाना चाहिए। तो ये सब समस्या नहीं आती, किसी भी अभ्यर्थियों के मन में आशंकाएं नहीं रहता, संदेह नहीं रहता क्या हुआ है, ना ही कटऑफ भी नहीं दिया गया। वही बात तो है, कटऑफ क्यों नहीं दिया गया, तो कटऑफ दिया जाना चाहिए। साथ साथ यह भी बातें सामने आती हैं और इसके लिए प्रयास तो करना ही चाहिए था, लेकिन कुछ भी स्पष्ट नहीं किया गया है, सिर्फ लिस्ट दे दिया गया है। तो आप लोग समझ सकते हैं इन बातों को। और सेकेंड मेरिट लिस्ट पर अभी तक बात नहीं हुआ है, नोटिस जारी कर दिया जाना चाहिए। इसके लिए भी आप लोग जानते ही हैं कि 25 दिसंबर से बढ़ाकर 31 दिसंबर कर दिया गया है। तो सहायकों के बारे में बात किए थे पिछले वीडियो में और इसके लिए पहले भी बता चुके हैं। आप लोग सामान्य प्रशासन विभाग के ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं और देख सकते हैं, और कैसे देखना है ये सब के बारे में बात कर चुके हैं।
तो यही सब बात है। तो संक्षेप में आप लोग समझ सकते हैं कि सबसे पहले घटते हुए क्रम में लिस्ट जारी करना चाहिए और कोटि के अनुसार भी लिस्ट देना चाहिए और सबका अंक देना चाहिए। परीक्षा में शामिल हुए हैं उनका भी अंक देना चाहिए और जो लिस्ट में हैं उनका भी अंक दिखाया जाना चाहिए। और सेकेंड मेरिट लिस्ट, यदि पद खाली रहे तो सेकेंड मेरिट लिस्ट की भी बात होनी चाहिए और इसके लिए नोटिस भी जारी किया जाना चाहिए ऑफिशियल वेबसाइट पर और सभी कुछ साझा करना चाहिए। तो यही है महत्वपूर्ण जानकारी और कटअप भी दिया जाना चाहिए, तभी तो सभी अभ्यर्थियों को भरोसा हो सके, विश्वास हो सके। अब आगे बात करेंगे तो कुछ और अन्य जानकारी देख लेते हैं। अब आगे बात कर लेते हैं सेकेंड मेरिट लिस्ट का इंतजार करने वाले अभ्यर्थी या फिर नए अभ्यर्थी या प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले अभ्यर्थी हों, उन लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। cgl का नोटिफिकेशन निकल चुका है, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप cgl की तैयारी कर रहे हों या फिर सीएचएसएल का या फिर एमटीएस का तैयारी कर रहे हों या फिर रेलवे का भी, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अच्छी खबर कही जा सकती है, लेकिन आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए जी। तो यही बात कहना है, आप लोग आगे देख सकते हैं। इस वीडियो में संक्षेप में बात कर रहे हैं, वैसे इस पर वीडियो बना चुके हैं तो आप लोग देख लीजिएगा। यदि आपको विस्तार से जाना है तो आप लोग देख रहे होंगे, यहाँ पर अप्लाई का डेट देख लीजिए, अंतिम तिथि भी देख सकते हैं, लास्ट डेट तो देख लिए होंगे। तो इसे देख लेना है सब कुछ। तेज़ी से बढ़ते हैं आगे। तो आप लोग ये भी देख लिए होंगे, शैक्षणिक योग्यता देख लिए होंगे। तो इस पर बना चुके हैं। अगर आप लोग को विस्तार से जानना है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। ये भी देख लीजिए, संक्षेप में बात कर चुके हैं। ये भी देख लीजिए, चार स्टेप हैं, वन टू थ्री फोर, आप लोग देख लिए होंगे। क्या सब पूछा जाएगा वो भी देख लीजिए। रीजनिंग रहेगा और जीएस रहेगा और गणित रहेगा और इंग्लिश रहेगा। फर्स्ट की बात करें तो सेकंड में है कि गणित और इंग्लिश रहेगा, आप लोग देखते चलिए। और आप लोग ये भी देख सकते हैं फी कितना रहेगा, तो फी एक सौ है।
अब कुछ और अन्य जानकारी देख लेते हैं। अब आगे बात कर लेते हैं, बिहार SSC में भी आप लोग देख रहे हैं इंटर लेवल पर ढाई हज़ार से अधिक पदों पर और ग्रेजुएशन लेवल पर भी दो हज़ार से अधिक पदों पर रिक्ति आने की संभावना है। अगले साल, नए साल में आने की संभावना है। अब आगे देख लीजिए, इसमें भी कुछ विभाग से और भी रिक्ति आना है, तो अच्छी खबर है बिहार SSC के अभ्यर्थियों के लिए। और आगे देख लीजिए आप लोग, नगर विकास और आवास विभाग में सबसे अधिक vacancy है। और इधर बात करें तो चालीस हज़ार से यदि अधिक आवेदन होते हैं तो प्री मेंस और आगे की प्रक्रिया होगा, और आवेदन तो चालीस हज़ार से अधिक तो होंगे ही, तो अब आगे बात करेंगे भी नहीं चालीस हज़ार से कम आवेदन पर। अब आगे देख लीजिए, कृषि विभाग में भी आप लोग देख सकते हैं पद। अब आगे बात कर लेते हैं तो इस पर vacancy आ चुकी है B T S C J E, तो इस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे, और इसमें टेक्निकल डिग्री भी चाहिए। अब आगे देख लीजिए आप लोग, इसमें फिजिकल टीचर की बात है, तो फिजिकल टीचर का तो हो चुका है एस टी टी दो हज़ार उन्नीस, और इसमें क्वालिफाइड होना चाहिए। और आगे देख लीजिए, हाँ, विद्यालय सहायक और इसके अलावा परिचारी की भी vacancy आनी है, चौंसठ सौ इक्कीस विद्यालय सहायक। और इसके लिए कंप्यूटर योग्यता की बात करें तो छः महीने का कंप्यूटर डिप्लोमा, तो ये सब अनिवार्य हैं। और पुस्तकालय अध्यक्ष की भी आएगी। उसके बाद आगे देख लेते हैं, इसमें अनुभव चाहिए चालीस हज़ार पाँच सौ अठारह प्रधान शिक्षक में अनुभव चाहिए, और तिरपन सौ चौंतीस हेडमास्टर की भी आएगी। इसका जो बात करें तो बीपीएससी से होगा, लेकिन इसके लिए अनुभव चाहिए, तो शिक्षक ही अप्लाई कर सकते हैं इसमें। अब आगे देख लेते हैं, इसमें भी आना है तो देख लीजिए आप लोग, सिमुलतल्ला आवासीय स्कूल के लिए एक सौ सत्ताईस पोस्ट का सृजन, तो इसमें भी आना है बासठ टीचर का है, तो टीचर के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा तिरसठ तो कुछ स्टाफ के भी पद आएंगे, तो आगे देखेंगे क्या है इसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो जब आएगा तब बात करेंगे इस पर। और ये सब चौरासी सौ पंद्रह ये सब पर हो चुका है, ड्राइवर का भी हो चुका है, ये सब हो चुका है। अब आगे देख लेते हैं इसमें, हाँ इस पर भी आने हैं। बिहार पुलिस की बात करें तो, तो आप लोग देख रहे होंगे बटालियन का पद की बात करें तो छब्बीस सौ अंठानवे पद सृजित हैं, तो चौबीस सौ अट्ठाईस पद तो वही है, उस पर भी इतने पद पर आ सकती हैं, तो अच्छी खबर है।